नमस्कार दोस्तों, Kitchen of Bhartiya Jayeka Kavita ki rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे गाजर का हलवा, जिसे ना तो घंटों घिसने की ज़रूरत है और ना ही घंटों से कढ़ाई में पकाने की ज़रूरत है और ना ही इसमें खोए की ज़रूरत है, ना ही मिल्क पाउडर की ज़रूरत है। ये बहुत ही आसानी से बहुत जल्दी बनकर तैयार होगा। शादियों वाला हलवा हलवाई लोग किस तरीके से बनाते हैं और कितनी जल्दी बनकर तैयार होता है, तो इसको हम आपको बनाना बताते हैं। तो आइए इसको हम बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने ये गाजर ली है, ये डेढ़ किलो गाजर हैं। इसको हमने धोकर अच्छे से छील कर साफ़ कर लिया है और इसके दोनों साइड के हिस्से कट करके निकाल दिए हैं। ये गाजर हम कुकर में ऐसी ही साबुत गाजर डालेंगे। इसको ना तो हम कट करके डालेंगे और ना ही घिस के डालेंगे। इसको हम गैस पर रख देंगे। इसमें बस एक चम्मच घी डालेंगे। गाजर को हम ऊपर नीचे कर देंगे, जिससे घी पूरे में एक सा हो जाएगा और इसके ऊपर हम ढक्कन को रख देंगे, जिससे गाजर गर्म होगी, इसमें हीट बनेगी और घी हमारा मेल्ट हो जाएगा। ढक्कन हमने रख दिया है। अब इसको हम खोल कर देखते हैं। देखिए घी हमारा अभी भी मेल्ट नहीं हुआ है। कुछ ही देर में ये घी हमारा मेल्ट हो जाएगा। अब हमारा घी मेल्ट हो गया है और गर्म होने से गाजर का कलर भी चेंज हो गया है। कुछ कलर चेंज हो गया है और कुछ और हो जाएगा। अब देखिए इसमें नीचे तले में थोड़ा पानी भी आ गया है। इसमें हमने बिल्कुल भी पानी नहीं डाला था। अब इसमें हमने चार इलायची पीस ली हैं, जिसके चारों के छिलके इसमें डाल देंगे। छिलके डालने से इसमें फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। अब कुकर का हम ढक्कन लगा देते हैं और इसमें दो विसिल लगा लेते हैं। कुकर देखिए ठंडा हो गया है। अब इसको हम खोलते हैं। गाजर का कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। अब ये देखिए हम अलट पलट करेंगे। इसमें देखिए कितना सारा अंदर पानी आ गया है। गाजर को चमचे से कट करके देखते हैं, गाजर हमारी कट रही है। अब इस समय पर हम इसमें हाफ लीटर के करीब फुल क्रीम दूध डाल देंगे। इसको हम चमचे से मिक्स करेंगे। अब इसको हम मैशर की सहायता से दाब दाब कर मैश कर लेंगे।
ये बिल्कुल बहुत अच्छे से मैश हो जाएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी की वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इस प्रकार से देखिए मैश हो गया है। अब इसको हम गैस की फ्लेम पर ही रखेंगे और इसको चलाते रहेंगे और जो इसका दूध है वो अपने आप ही धीरे धीरे सूख जाएगा। इस प्रकार देखिए दूध इसका सूख गया है, काफ़ी कम दूध हो गया है। एक कटोरी फ्रेश मलाई का इस्तेमाल कर रहे हैं जो इसमें हमने डाल दी है। इसको हम इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे, क्योंकि हम इसमें बिल्कुल भी इस तरीके से बीच में घी का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। हम जो भी है मलाई से ही इसको बनाएंगे। इसमें 50-50 ग्राम करते हुए दो बार में हम शुगर डाल देंगे और इसको मिक्स कर देंगे। शुगर डालते ही हलवा तले में चिपकने लगता है। इसको हम बीच-बीच में जल्दी-जल्दी चलाते रहेंगे। अब एक फ्राई पैन गरम करने रख देंगे। इसमें हम खरबूजे के बीजे डालेंगे और इनको रोस्ट करेंगे। इन बीजों का कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा और ये उचकने लगेंगे। इसका मतलब है ये हमारे रोस्ट हो गए हैं। अब बची हुई चीनी फिर डाल देंगे और इसको इसमें मिक्स कर देंगे और इसको पकने देंगे। ये देखिए कितना अच्छा हलवा हो गया है। अब इसमें हम ऑरेंज फूड कलर ऐड करेंगे, क्योंकि हलवाई लोग भी इसमें ऑरेंज फूड कलर ऐड करते हैं। इससे कलर इसमें बहुत अच्छा आ जाता है। इसमें कलर आ गया है। अब इसमें खरबूजे के बीजे थे वो इसमें ऐड कर देंगे और इसको इसमें मिक्स कर देंगे। अब इसमें कुछ ड्राई फ्रूट अपने हिसाब से अपनी पसंद की कोई से भी डाल सकती हैं। मैंने इसमें काजू और बादाम डाले हैं, वो भी इसमें मिक्स कर देते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसमें आखिरी में बिल्कुल इलायची पाउडर डाल देंगे। इलायची पाउडर डालने से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और खुशबू बहुत अच्छी आती है और मीठी कोई भी चीज़ है उसको पचाने में सहायता मिलती है। अब ये बन गया है। इसको हम देखिए एक प्लेट में सर्व कर। अगर आपको शादियों वाला गाजर का हलवा खाना है तो इससे बन, इस तरीके से बनाइए, ये उससे भी कहीं ज़्यादा बेहतर बनकर तैयार होगा। इस तरह बनाया गया गाजर का हलवा बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। आपको अगर मेरी रेसिपी की वीडियो पसंद आई हो मेरी मेहनत पसंद आई हो तो आप इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और मुझे कमेंट्स करके बताएँ कि आपको ये मेरी रेसिपी की वीडियो कैसी लगी। Thanks for watching.